पुरुष चीजें एक तरह से करते हैं, महिलाएं दूसरी तरह से, टकराव होता रहेगा, क्योंकि आपको एक प्रकार की जगा चाहिए और उन्हें दूसरे प्रकार की, इसे कैसे संभालें? तो ये चीज आपको उम्र बढ़ने के साथ सीखनी होगी. नमस्कारम सद्गुरू, नई पीड़ी और पुरानी पीड़ी में आपस में आजकल बहुत मद्भेद दिखा जाता है. हम ये कैसे सुनश्चत करें कि उम्र का अनुभव और जवानी की उर्जा एक साथ काम करें? सिर्फ आजकल नहीं, इन में हमेशा से मद्भेद रहा है. नई पीड़ी और पुरानी पीड़ी. असली समस्या ये है, पुरानी पीड़ी ये नहीं मानती कि उनकी उम्र हो चुकी है, और नई पीड़ी ये सोचती है कि वो बड़े हो चुके हैं. यही पूरी समस्या है. युवा खुद को युवा नहीं, बलकि हर काम करने लाइक बड़ा मानते हैं. पर उनकी जगा किसी और ने ले ली है. ऐसा सिर्फ इनसान ही नहीं करते, खासकर हाथियों में. आप देखेंगे कि अचानक एक युवा हाथी गुस्से में यहां वहां घूम कर चीजें करेगा. क्योंकि उसकी एक बड़े हाथी से लड़ाई हुई है. वो अपनी जगा नहीं छोड़ रहा था. तो ये छोटा हाथी लड़ना चाहता था, पर लड़ने की ताकत नहीं थी, इसलिए तबाही मचा रहा है. जवानी तो इसलिए हमने इस देश में वर्णाश्रम धर्म बनाए थे, यानि शून्ने से बारा वर्ष तक बाला वस्था होगी, बस खेलना, शरीर और दिमाग का विकास. 12 से 24 ब्रह्म चर्य है, ये खुद को अनुशासित करने का समय है, शरीर और मन में डिसिप्लिन लाने का, उर्जाओं का विकास करके एक शक्तिशाली जीव बनने का और ग्यान पाने का. 24 के बाद आप चुन सकते हैं, अगर आप जीवन को साफ देख पाते हैं, तो हर जंजट में पढ़ना जरूरी नहीं है, तब आप 24 साल के उम्र में सन्यासी बन सकते हैं, वरना आप शादी कर सकते हैं. तो अगर आपने 24 में शादी की, तो 200 चक्र, यानि 24 साल बाद आप 48 के होंगे, यानि आपके बच्चे 18 से 22 के बीच होंगे, युवा हाथी की तरह वो चाहते हैं कि आप जगा छोड़ें, पर वो कह नहीं सकते. आज कल आधोनिक युग में हम बच्चों को दूर भेज़ देते हैं, हम नहीं जाते, हम उन्हें कहीं और भेज़ देते हैं, इन अजीब स्थानों को आम तोर पर युनिवर्सिटी कहते हैं, पर उन दिनों, जीवन खेती के आसपासी घूमता था, लोग घर छोड़के दूर नहीं जा पाते थे, क्योंकि उनके जानवर और जमीन वहीं होती थी, वो कहीं और जाकर नहीं जी सकते थे, तो किसी को तो जाना था, तो 48 साल के माता पिता सन्यास ले लिते थे, और अलग दो स्थानों के और चले जाते थे, पती एक अलग आश्रम में जाता और पतनी अलग में, अपनी आध्यात्मिक साधना के लिए, बारा साल, साथ की उमर में वो वापस आकर फिर से शादी करते थे, आजकल वो बाहर नहीं जाते, वो साथ ही रहते हैं, और साथ साल में फिर भी शादी करते हैं, नए, आपको बारा साल दूर रहना चाहिए, पहली शादी में शायर शरीर और मन के विवश्टाएं आप पर हावी थी, अब वो सब चीजें जा चुकी हैं, बारा साल के आध्यात्मिक सादना के बाद, आप एक बिलकुल अलगत रहे के साथ वन प्रस्थ में चले जाते हैं, यानि अपने जीवन का अंतिम हिस्सा वन में जीते हैं, तो तब ऐसा होता था, जब आप चाहते थे, माता पिता दूर हो जाएं, वो हो जाते थे, अब वो नहीं जाते, वो चाते हैं, आप चले जाएं, अगर आपने दुनिया में सफलता पाली है, तो आप उनके चाहने से पहले ही जाना चाहेंगे, पर अगर आप सफल नहीं हैं, तो टकराव, किसी कारण से अगर आप सफल नहीं हैं, तो मात माता-पिता और बच्चों में टकराव स्वाभाविक है। आपको ये समझना चाहिए कि भावनाओं के कारण कोई खुद को माता-पिता या बच्चा मानता है। पर जीवन की स्थिती यही है। मानो एक जवान हाथी और बड़ा हाथी। इस बात को लेकर लड़ रहे हूँ कि किसकी चलेगी। पुरुष एक तरह से लड़ते हैं, मैलाएं दूसरी तरह से। पर बुनियादी समस्या एक ही है। आपको अपनी चलानी हैं और वो आपको ऐसा करने नहीं दे रहे। टकराव होते रहेंगे। जो बच्चे दूर रहते हैं, वो हमेशा आपको प्यार करते हैं। यही सही तरीका है। अगर वो आपके साथ होते, इसलिए नहीं कि आप बुरे हैं या वो बुरे हैं, ये इसलिए हैं। क्योंकि आपको अपनी चलानी है और उन्हें अपनी पर दोनों साथ रह रहे हैं, तो तनाव पैदा होगा। तनाव तब नहीं होगा जब आपके बच्चों में बढ़पन आ जाए। अब समझे। आपने उन्हें बच्च्पन में परिपक्व बना दिया है। तो वो बुजूर्गों के साथ काफी अच्छे से रह पाएंगे। जब आप पिमार होते हैं, तब वो ठीक से बरताफ करेंगे, क्योंकि अब उनमें देखभाल करने की भावना आ जाती है। पर अगर आप तंदुरूस्त हैं और वो भी, तो दूरी रखना बहतर है। हाँ, तो ये कोई नई समस्या नहीं है। मुझे विश्वास है, गुफाओं में रहने वाले जवान और बुजूर्ग लोगों के बीज भी यही समस्या रही होगी। क्योंकि बुजूर्ग खुद को बुजूर्ग नहीं मानते हैं, और युवा खुद को युवा नहीं, बलकि हर काम करने लाइक बड़ा मानते हैं, तो कुछ न कुछ होता रहेगा। इसे कैसे संभाला जाए? तरीका ये है कि बुजूर्ग पीछे हटते जाएं और युवा उनकी जगा लेते जाएं बात सिर्फ ये है कि बुजूर्गों को बुद्धी और अनुभव दिखाते रहना होगा ताकि युवा बुजूर्गों की कीमत समझ जाएं ऐसा नहीं हुआ तो युवा आपकी इज़त नहीं करेंगे और बुरा बरताव करेंगे तो ये चीज आपको उम्र बढ़ने के साथ सीखनी होगी आप में जीवन की समझ और परक है जो उन्हें अभी नहीं है इसलिए वो आपका सम्मान करेंगे तब आप एक ही स्थान में रह सकते हैं फर्स्ट फ्लोर पे समझदारी से आप उन्हें ग्राउंड फ्लोर पर रहने दें और खुद फर्स्ट फ्लोर पर रहें आपको सम्मान मिलेगा अगर आपने सम्मान लायक कुछ नहीं है और आपने बस अपनी समस्याएं और बकवाज जाहिर की है तो वान प्रस्ट ठीक है मैं जानता हूँ आपको ये सुत्तर की उमीद नहीं थी पर मैं क्या करूँ? मैं कोई नेता नहीं हूँ जो सही चीजें बोलू मैं वही कहूँगा जो सच है